Hi eleventh, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग अपने business studies चैप्टर वन की शुरुआत करेंगे। सो, अब गाइस आपको पूरी business studies की वीडियो class 11 की मिलने वाली है। तो सबसे पहले मैं आपको एक बेसिक चीज़ बता दूं कि आपकी ये जो business studies है ये पूरे बेसिक पर है, यानी कि बिजनेस कैसे किया जाता है, कितने टाइप्स के बिजनेस होते हैं, कहाँ से हमारे पास पैसा आ सकता है बिजनेस के लिए, तो सारी इन्हीं चीज़ों को बताया जाएगा। और नॉर्मल रूटीन में ना हम हर एक चीज़ को जो बिजनेस बोल देते हैं, तो बिजनेस की सबसे पहले आपको पहचान कराई जाएगी। तो ये जो चैप्टर नंबर वन है ना, जिसका नाम है evolution and fundamental of business, तो इसमें यही बताया गया है कि बिजनेस की शुरुआत कैसे हुई, उसकी ग्रोथ कैसे हुई और क्या बेसिक होते हैं। और इसे पढ़कर आपको पहचान होगी कि बिजनेस कितने टाइप के होते हैं, कैसे हम पहचानें कि ये पर्टिकुलर काम करना ही बिजनेस है। तो स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले देखो, हम पूरे दिन में ना दो टाइप की एक्टिविटी करते हैं। कितने टाइप की एक्टिविटी करते हैं? दो, इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक। जो भी चीज़ हम पैसा कमाने के लिए जो काम करते हैं उसे इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं, जबकि जो पैसा कमाने के लिए नहीं करते उन्हें नॉन इकोनॉमिक कहते हैं। अब देखो, अगर हमारे घर में हमारी मम्मी हमारे लिए खाना बनाती है, हमारे लिए रोटी बनाती है, तो वो हमारे लिए नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है, यानी कि उनके लिए, क्योंकि वो उससे पैसा नहीं कमा रही। लेकिन अगर वही रोटी सब्जी वो बनाकर बाहर टिफ़िन सर्विस भी प्रोवाइड करें तो वो इकोनॉमिक एक्टिविटी हो जाएगी। सो, अगर कोई भी एक्टिविटी गाइस पैसा कमाने के मकसद से करी जाती है तो उसे हम इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं, और जब पैसा कमाना हमारा मकसद नहीं होता तो उसे नॉन इकोनॉमिक कहते हैं। ठीक है। सो नॉन इकोनॉमिक में चार टाइप की एक्टिविटी आती है, यानी कि अगर आप कुछ रिलीजियस काम करते हो, जैसे कि हम अपने धर्म के लिए कुछ काम करते हैं, हम सेवा करते हैं गुरुद्वारे में जाके, चर्च में जाके, मंदिर मस्जिद, जहाँ पर भी हमारी श्रद्धा होती है हम काम करते हैं, तो वो रिलीजियस एक्टिविटी है और उसमें हम कहीं पर भी पैसे को गिनते नहीं है, राइट। और सोशल एक्टिविटी कौन सी होती है गाइस? जब आप कुछ समाज के लिए करते हो और उसमें आपका पैसा मकसद बिल्कुल भी नहीं है। पेरेंटल एक्टिविटीज़ जो पेरेंट्स हमारे लिए करते हैं या हम अपने पेरेंट्स के लिए करते हैं, उन्हें भी नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में डाला जाता है। पेरेंट्स हमारे लिए देखो पूरा जीवन दे देते हैं गाइस हम लोगों को पढ़ाने के लिए, लिखाने के लिए, वो भी क्या है, एक नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है। पेट्रियाटिक गाइस, देशभक्ति में जो हम काम करते हैं वो भी नॉन इकोनॉमिक है, क्योंकि उसका मकसद पैसा कमाना नहीं है। अब बात करते हैं गाइस इकोनॉमिक एक्टिविटी, पैसा कमाने से किया गया आ, पैसा कमाने के लिए किया गया काम एक इकोनॉमिक है, और इसमें सबसे पहले बिजनेस आता है, यानी कि बिजनेस हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी है। Profession भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है, एंड Employment. अभी मैं इन तीनों के आपको मतलब बताऊंगी, लेकिन थोड़ा आगे बढ़ने के बाद।
ठीक है, तो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी में तीन चीज़ें आती हैं, Business, Profession and Employment, जो कि अभी हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले गाइस अगर आपको डिफरेंस आता है कि भाई इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक में क्या डिफरेंस है, तो फर्स्ट आप मीनिंग लिख सकते हो। Economic activities are those by which we can earn our livelihood, जिससे हम अपनी आजीविका, अपनी इनकम कमाते हैं। और non economic activities are those performed out of love, sympathy, sentiments and patriotism. तो जो भी हम अपने प्यार में एक दूसरे की भावनाओं के लिए जो काम करते हैं वो नॉन इकोनॉमिक है। फिर आप एग्जाम्पल्स दे सकते हो, एग्जाम्पल्स तो आपके सामने बहुत सारे हैं। इसके बाद आप टाइप बता सकते हो, तो इकोनॉमिक के हमने तीन टाइप पढ़े और इसके हमने चार टाइप पढ़े। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, जिसमें बेसिकली अब हमें बिजनेस का मीनिंग समझना है। यानी कि आ, मैंने आपको बोला ना कि इकोनॉमिक में सबसे पहले बिजनेस एक्टिविटी को काउंट किया जाता है। तो बिजनेस क्या होता है गाइस, देखो बिजनेस की एक बहुत सिंपल सी परिभाषा है, यानी कि परिभाषा बोले तो डेफिनेशन है। Business may be defined as economic activity. Business किसे कहते हैं गाइस? एक इकोनॉमिक एक्टिविटी को कहते हैं, involving the production and sale of goods and services undertaken with the motive of earning profit by satisfying human need in society. देखो सबसे पहले गाइस आप जिस भी चीज़ का बिजनेस करते हो, ठीक है, उसमें आप कुछ तो खरीदोगे बेचोगे, या खरीद के नहीं बेच रहे तो बनाकर बेचोगे, राइट। तो यानी कि आपका कुछ भी चीज़ बनाना और उसे बेचना ज़रूरी है, है ना। हम हवा को तो बेच नहीं सकते, राइट। तो आपको कोई चीज़ चाहिए, आपको सर्विस चाहिए या आपको गुड्स चाहिए जिसे आप बेच सकते हो। देखो गुड्स क्या होते हैं गाइस, गुड्स एंड सर्विसेज की जब बात करी जाती है तो गुड्स होते हैं जिन्हें आप छू सकते हो, ठीक है। आपने चेयर बना के बेची, आपने टेबल बेची। सर्विसेज वो होती है जिसमें आप सर्विस प्रोवाइड करते हो, जैसे ट्रांसपोर्टेशन सर्विस दे दी आपने किसी को, वहाँ से वहाँ छोड़ने की दे दी, लेकिन आप उसका, आप उसमें पैसा कमा रहे हो। सो बिजनेस एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, वो तो पता चल गया, लेकिन क्या इन्वॉल्व करता है guys? Production and procurement. Procurement मतलब क्या होता है कि आप जब किसी से लेते हो सामान बना बनाया, प्रोडक्शन होता है जब आप खुद प्रोड्यूस करते हो। सो प्रोडक्शन एंड प्रोक्योरमेंट आता है इसमें, and sale of goods and services undertaken with the motive of earning profit. और ये सब काम क्यों किया आपने? प्रॉफिट कमा सको। और कैसे कमाओगे? By satisfying human need in society, यानी कि जो भी ज़रूरत है किसी की उसको पूरा कर दो और उससे पैसा कमा सकते हो आप, राइट। सो ये हमारी एक बिजनेस की गाइस डेफिनेशन है जो कि बहुत आसान सी थी, राइट। अब हम बिजनेस के ना कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ने वाले हैं, ठीक है, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है और आपको जानने ज़रूरी भी है। देखो सबसे पहला है एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, यानी कि बिजनेस करना एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, जो कि मैं अभी बहुत देर से बता रही हूँ आपको, पैसा कमाने के लिए की जाती है। कोई भी बंदा बिजनेस करता है ना, पैसा कमाने के लिए कर रहा है, राइट। सेकेंड चीज़ guys, production and procurement of goods and services. आप चीज़ों को बनाओगे या फिर प्रोक्योर करोगे, यानी कि या किसी से लोगे, खरीदोगे और उसे आगे फिर बेचोगे। तो प्रोडक्शन करो, खुद बना लो या फिर प्रोक्योर कर लो, यानी कि किस, किसी ने बनाया और आपने उससे खरीदा। ये होना ज़रूरी है क्योंकि बिना इसके आप क्या ही बेचोगे, क्या ही करोगे। तो सेकेंड चीज़ जो हमें बिजनेस में चाहिए वो चाहिए गुड्स एंड सर्विसेज, उनका प्रोडक्शन हो या फिर प्रोक्योरमेंट हो। एंड थर्ड चीज़ गाइस, इसी से related sale of goods and services, हमें उन्हें बेचना भी ज़रूरी है। बनाकर अगर अपने पास रख लिया या फिर खरीद कर अपने पास रख लिया तो वो बिजनेस नहीं है। आप चेयर टेबल वगैरह बाहर से लेके आए मार्केट से और आपने अपने घर में सजा दी, तो क्या वो बिजनेस है? नहीं। आप जो भी चीज़ खरीद कर ला रहे हो या बना रहे हो तो उसे बेचना भी ज़रूरी है, एक्सचेंज करना ज़रूरी है। फोर्थ चीज़ गाइस, इसमें dealing in goods and services on a regular basis. ये नहीं कि काम सिर्फ एक बार करा तो उसे हम बिजनेस कह देंगे। आपको ये चीज़ रेगुलर बेसिस पे करनी है, तभी तो पैसा कमाओगे, तभी तो उसमें इन्वॉल्व होगे, तभी तो वो आपके लिए एक आ, मतलब आपके लिए एक कह सकते हो इकोनॉमिक एक्टिविटी रेगुलर बेसिस पे बन पाएगी, राइट। अभी देखो, जैसे आपने रद्दी बेची, घर में बहुत कबाड़ इकट्ठा हो गया था, आपने वो बेचा, तो क्या वो बिजनेस है? नहीं, बिजनेस नहीं है। लेकिन अगर कोई रद्दी का काम करता है, डेली बेसिस पे खरीदता और बेचता है, तो वो उसके लिए क्या है गाइस? बिजनेस है। तो आप जो भी चीज़ कर रहे हो, अगर आप मंथ में एक बार कर रहे हो तो वो बिजनेस नहीं है, आपको वो रेगुलर बेसिस पर करना है ताकि आप उससे पैसा कमा सको। So dealing in a goods and services on a regular basis. आपका सोफा पुराना हुआ था, आपने बेच दिया और आपने पैसा भी कमाया उससे, तो क्या वो बिजनेस है? नहीं, वो बिजनेस नहीं है, क्योंकि वो हम डेली बेसिस पर नहीं कर रहे हैं, हम रेगुलर बेसिस पे नहीं कर रहे वो, और बिजनेस के लिए वो चीज़ रेगुलर बेसिस पर होनी ज़रूरी है। फिफ्थ होता है गाइस इसमें प्रॉफिट अर्निंग। तो जो भी काम किए जाते हैं, मकसद क्या था? प्रॉफिट कमाना। बताओ, ये तो पहले नंबर पे आना चाहिए था ना, प्रॉफिट कमाना ही तो हमारा मकसद है। कोई भी काम हम क्यों करते हैं? प्रॉफिट अर्न करने के लिए। One of the main purpose of a business is to earn income by way of profit. So ये हमारा मेन मकसद था। और बिजनेस की खासियत बताएं, ये सब जानते हैं। अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न। देखो, जब आप जॉब करते हो, सैलरी मिलती है आपको, तो आपको पता है कि आ, एक फिक्स्ड अमाउंट आपको सात तारीख को या एक तारीख को आपके अकाउंट में आ जाएगा। लेकिन बिजनेस में ऐसा नहीं होता। बिजनेस अनसर्टेनिटी से घिरा हुआ होता है गाइस, यानी कि अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न कि आपको पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा, इनकम होगी नहीं होगी, सेल होगी या नहीं होगी। तो बिजनेस में एक बहुत जो बड़ा फैक्टर है गाइस वो है अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न, यानी कि हम नहीं जानते कि हम प्रॉफिट में जाएंगे या फिर लॉस में जाने वाले हैं, राइट। इसके बाद जो हमारा नेक्स्ट फीचर है उसका नाम है Element of risk, so ये भी आप लोग जानते हो कि बिजनेस विदाउट रिस्क हो ही नहीं सकता। क्या लाइन बोली जाती है गाइस, जितना बड़ा रिस्क होगा उतना बड़ा गेन भी होगा। नो रिस्क नो गेन, और जितना बड़ा रिस्क होगा उतना बड़ा गेन होगा। और बिजनेस में ये खास कर है गाइस कि रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। बिजनेस में डूबने का, बिजनेस में पैसा डूबने का बहुत बड़ा रिस्क होता है। आप जब जॉब करते हो तो आप कुछ पैसा लगाते ही नहीं, तो आपको डर भी नहीं होता कि भाई हमारा पैसा डूब जाएगा, लेकिन बिजनेस में ये चीज़ होती है। तो ये सात गाइस फीचर्स थे, आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे। इसके बाद गाइस अब जो मैंने आपको चीज़ बोली थी कि मैं अभी आपको पढ़ाती हूँ, इनके मतलब वो आ गई है। हमारे यहाँ पर तीन टाइप की इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है। बिजनेस, जिसके बारे में आपने अभी पढ़ा, right, Profession and employment. Generally guys अगर कोई डॉक्टर अपना काम कर रहा होता है ना, तो हम उसे भी बिजनेस कह देते हैं, ये बिजनेस कर रहा है। कोई बंदा नौकरी पे जा रहा है, अरे बिजनेस कर रहा है, नहीं ऐसा तो नहीं कहते, खैर <laughs> नौकरी पर जाने वालों को तो जॉब पे ही बोलते हैं। बट हाँ, डॉक्टर अगर कुछ कर रहा है या कोई बंदा अपना कोई प्रोफेशन ज्वाइन कर रखा है, लेकिन हम उसे कहते हैं बिजनेस कर रहा है। देखो कैसे पता चलता है कि भाई हम उसे बिजनेस बोलेंगे या प्रोफेशन बोलेंगे। तो सबसे पहली चीज़ क्या होती है गाइस, बिजनेस आपको पता चल गया, रेगुलर बेसिस पर आप जो काम करते हो, चाहे खरीद कर बेचो या फिर बना कर बेचो, तो उसे हम बिजनेस कहते हैं। लेकिन प्रोफेशन किसे कहते हैं? Profession includes those economic activity which require application of special knowledge and skill in the occupation, यानी कि जिस काम को करने के लिए आपको स्पेशल नॉलेज और स्किल चाहिए उसे हम प्रोफेशन कहते हैं। जैसे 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 मेडिकल की पढ़ाई के लिए आप क्या बन के निकलते हो, डॉक्टर, लेकिन आपको पढ़ाई एक जगह से, पर्टिकुलर जगह से करनी पड़ती है, जिसे हम क्या कहते हैं, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया। ठीक है, अगर आपने यहाँ से नहीं पढ़ी, पढ़ाई नहीं करी, तो आप डॉक्टर नहीं बन सकते, आप डॉक्टर नहीं कहलाओगे। ठीक है, उसके बाद है लीगल, यानी कि लीगल प्रोफेशन में आपको जाना है तो आप क्या बन के निकलते हो, लॉयर, जजेस। ठीक है, और आपको कहाँ से अपनी पढ़ाई, कहाँ से अपनी पढ़ाई करनी होती है, तो वो है बार काउंसिल ऑफ इंडिया से, राइट। इसी तरीके से गाइस अकाउंटिंग की अगर आपको चार्टेड अकाउंटिंग बनना है तो आपको institute of chartered accountant of India से पास आउट होना पड़ेगा, तभी आपको सीए का नाम मिल सकता है, यानी कि सीए आप अपने नाम के आगे लगा सकते हो, तभी लगा सकते हो जब आप यहाँ से करोगे, राइट। इसके अलावा और कोई प्रोफेशनल बॉडीज नहीं बनाई गई हैं। तो प्रोफेशन क्या है गाइस, जिसके लिए हमें एक नॉलेज और एक स्किल चाहिए, ठीक है, और अगर हम वो नॉलेज और स्किल नहीं ले पाते उस जगह से तो हम वो प्रोफेशन के नहीं कहलाए जाएंगे, तो उसे हम प्रोफेशन कहते हैं। जैसे डॉक्टर एक प्रोफेशन है, वो पढ़ लिख कर एक डिग्री लेकर वहाँ से आता है तभी वो डॉक्टर कहलाता है, ठीक है। लॉयर पढ़ लिख कर अपनी डिग्री लेके आते हैं तभी वो लॉयर कहलाते हैं, वरना हर एक किसी को हम लॉयर नहीं कह सकते, राइट।
इसके बाद है guys third, that is employment. Employment किसे कहते हैं? जब आप किसी और के लिए काम करते हो और आपको इन रिटर्न सैलरी मिलती है तो उसे Employment कहते हैं। Employment refers to the occupation in which people work for other. लोग काम करते हैं किसी और, और लोगों के लिए एंड गेट रेम्यूनरेशन। रेम्यूनरेशन बोले तो सैलरी या फिर wages in return. Those who are employed by other are known as employees. Employees और एम्प्लॉयर दो ही लोग होते हैं। एम्प्लॉयर जो रखता है काम पर, एम्प्लॉयज़ जो काम करते हैं एम्प्लॉयर के लिए और उन्हें सैलरी मिलती है। तो जो बैंक में लोग लगे हैं या कहीं पर भी काम कर रहे हैं लोग, वो क्या हैं? एम्प्लॉयज़ हैं। अब हम करने वाले हैं गाइस तीनों में डिफरेंस, जो कि बहुत आसान है, आप आसानी से समझ सकते हो। देखो सबसे पहला है guys mode of establishment. Business को स्टार्ट करने के लिए एंटरप्रेन्योर को अपना डिसीजन लेना है बस, ठीक है। और अदर लीगल फॉर्मेलिटी कि भाई बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए क्या फॉर्मेलिटीज़ हैं, अगर तो वो करनी है और बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन Profession के लिए आपको membership of a professional body and certificate of practice आपको मिलना ज़रूरी है। आपको यहाँ से पास आउट होकर सर्टिफिकेट मिलना ज़रूरी है। थर्ड, Employment के लिए आपको Employment लेटर चाहिए या फिर एग्रीमेंट चाहिए सर्विस का। किस तरीके का काम होता है गाइस, नेचर कैसा है। सो बिजनेस जो है provision of goods and services to the public, हम गुड्स एंड सर्विसेज लोगों तक पहुंचाते हैं किसी भी काम का बिजनेस करके। Profession में हम पर्सनलाइज्ड एक्सपर्ट सर्विस देते हैं। देखो लॉयर अपनी सर्विस देता है, कोई चीज़ बेचता नहीं है, कोई गुड्स नहीं बेच रहा, कोई किताब नहीं बेच रहा लॉयर की, लेकिन वो अपनी सर्विस दे रहा है, उनको सजेस्ट करके आइडियाज़, उनका केस लड़के, राइट। Employment में हम कैसा काम करते हैं guys? Performing work as per the contract और रूल ऑफ सर्विस, जिस बेसिस पर लगे हैं भाई उसके अकॉर्डिंग काम करना पड़ेगा। इसके बाद है गाइस क्वालिफिकेशन। बिजनेस करने के लिए हमें कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन ज़रूरी नहीं है भैया। अगर बिजनेस का कीड़ा है ना तो कभी भी बिजनेस कर लोगे। Profession के लिए ऑफ कोर्स क्वालिफिकेशन चाहिए, एक्सपर्टाइज होना चाहिए, ट्रेनिंग होनी चाहिए स्पेसिफिकली उस फील्ड में, और आपको वहाँ से पास आउट होना ज़रूरी है। जबकि Employment के लिए क्वालिफिकेशन एंड ट्रेनिंग किस कौन बताता है? एज प्रिस्क्राइब बाय एम्प्लॉयर ने जो बोली है वो होनी चाहिए। रिवॉर्ड क्या मिलता है गाइस? बिजनेस में अपन प्रॉफिट कमाते हैं, लेकिन Profession में हम फीस लेते हैं। उसको क्या बोलते हैं? डॉक्टर को क्या बोलते हैं हम लोग? फीस देकर आए हैं। लॉयर को क्या बोलते हैं? फीस देकर आए हैं, राइट। और Employment में सैलरी और वेजेस बोलते हैं। कैपिटल इन्वेस्टमेंट गाइस, इसमें हमें कैपिटल इन्वेस्टमेंट की नीड होती है as per the size and nature of business. जबकि Profession में लिमिटेड, अगर आप अपना बिजनेस खोल, अपना Profession के लिए अपना कोई काम खोल रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए लिमिटेड कैपिटल हमें ज़रूरत होती है। Employment के लिए हमें कोई कैपिटल रिक्वायरमेंट नहीं होती। उसके बाद है risk. Profit are uncertain and irregular risk. ये तो हमने पढ़ ही लिया ना, रिस्क तो बिजनेस में होगा ही होगा भाई, बिजनेस विदाउट रिस्क हो ही नहीं सकता कभी। Profession में fee is regular and certain, some risk, थोड़ा सा रहता है भाई कमाएँगे या नहीं कमाएँगे, बाकी तो पैसा मिल जाता है। Employment में पता है भाई फिक्स सैलरी आ जाती है हमें।
इसके बाद है transfer of interest. Transfer possible with some formality. अगर आप अपना काम किसी को ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो कर सकते हो अपना बिजनेस, बट Profession बिल्कुल नहीं कर सकते। एक लॉयर अपनी डिग्री किसी और को दे सकता है? नहीं दे सकता। जॉब किसी और को हम अपनी दे सकते हैं? नहीं दे सकते। ठीक है, अगर हमें हायर किया गया है तो हमें, हमें ही वो काम करना होगा, अदरवाइज एम्प्लॉयर अपनी तरफ से चुनेगा। कोड ऑफ कंडक्ट गाइज, इसमें किस तरीके से काम करना है कुछ नहीं होता, हम अपने तरीके से काम करते हैं। जबकि यहाँ पर Profession में शपथ दिलाई जाती है, भाई तमीज़ से काम करना है तो प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट होता है। यहाँ पर गाइज क्या है, नॉर्म्स डाली जाती है, लेकिन ये एम्प्लॉयर बताता है कि हमें किस तरीके से बिहेव करना है। एग्जाम्पल क्या हो सकता है, जो भी आप अपना बिजनेस खोलते हो guys, shop, factory, other Profession बोले तो आप सीए बन जाते हो, आप लॉयर बन जाते हो, तो वो Profession है, और आप कहीं पर भी जॉब कर रहे हो तो वो Employment है। सो गाइज आई होप आपको अभी का टॉपिक समझ आया होगा। जाने से पहले गाइज एक केस स्टडी आपको कराना चाहती हूँ, जो कंसेप्ट अभी हम लोगों ने पढ़ा उसके ऊपर। देखो इस केस स्टडी में क्या बोला है, state giving reason whether they are engaged in economic और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। हमें बताना है कि वो इकोनॉमिक एक्टिविटी में है या फिर नॉन इकोनॉमिक में है, एंड एक्सप्लेन करना है in which form of economic activity and non economic activity they have been engaged. So मुझे लगता है कि इस टॉपिक के बाद ये केस स्टडी मस्ट है। सो सीखते हैं। All the four children of mister Madan Mohan Lal. कौन है भाई? मदन मोहन लाल के चार बच्चे हैं डॉक्टर, ठीक है। Shyam is a skin specialist, Krishna is a heart specialist, Radhika child specialist and Gauri is a physician. देखो सारे बच्चे पढ़े लिखे हैं, ठीक है, कोई मतलब डाउट नहीं रखेगा। Doctor Shyam joined a multi specially speciality private hospital. Doctor Shyam ने तो गाइस एक हॉस्पिटल ज्वाइन कर लिया। Doctor Krishna establish his own nursing home, इसने अपना अप-, नर्सिंग होम खोला। एंड राधिका ने, एक श्याम हो गया, कृष्णा हो गया, Radhika work in a government hospital, उसने गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भाई बंदी की जॉब लग गई राधिका की तो। And also treat the poor people free of cost in a charitable dispensary. चलो समाज सेवा भी कर रही है डिस्पेंसरी में फ्री ऑफ कॉस्ट काम करके। जबकि doctor Gauri, Gauri open a medical store where in she sell genuine medicine getting the minimum profit margin. Gauri ने गाइस जो कि एक फिजिशियन थी उसने मेडिकल शॉप ओपन कर ली। अब आप बताओ कि क्या whether they are engaged in economic and non economic, तो देखो चारों बच्चे पैसा कमाने के लिए काम कर रहे हैं, तो all the four children working, लेकिन एक थी जो साथ के साथ नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी भी कर रही थी, जो कि थी कौन, राधिका, जो free of cost charitable dispensary में काम कर रही थी, तो वो एक नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी भी कर रही थी जहाँ पे पुअर्स को फ्री में वो ट्रीट कर रही थी, उनका इलाज कर रही थी। अब हमें बताना है also explain in which form of economic activity and non economic they have been engaged. तो देखो डॉक्टर श्याम जो था उसने गाइस एक मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल ज्वाइन किया था। तो एक हॉस्पिटल ज्वाइन किया जो कि, अ, मतलब जो कि हॉस्पिटल उसका नहीं है खुद का, राइट। तो वो हॉस्पिटल में काम करने गया है। अगर काम कर रहा है किसी और के लिए तो वो हम उसे क्या कहते हैं गाइस, Employment, राइट। जबकि कृष्णा ने अपना खुद का नर्सिंग होम खोला है तो कृष्णा को हम क्या बोलेंगे गाइस कि उसने अपना Profession ज्वाइन किया है, राइट। ठीक है, समझ आ रहा है गाइस। एंड उसके बाद है हमारे राधिका। राधिका जो है गाइस, जो कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम करती है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में काम कर रही है, इट मीन्स वो भी किस चीज़ में है, कौन सी एक्टिविटी में है गाइस, Employment में है, क्योंकि वो भी किसी और के लिए काम कर रही है और उसको सैलरी मिल रही है। तो जहाँ पर सैलरी मिलेगी हम उसे क्या बोलेंगे, Employment बोलेंगे, ठीक है। जबकि वो Profession से यानी कि अपना कुछ सीख कर बाहर आए हैं, करने को वो अपने Profession के लिए अपना काम खुद का स्टार्ट कर सकते थे, बट यहाँ पर वो क्या कर रहे हैं, दूसरे के लिए काम कर रहे हैं, तो वो किस में कन्वर्ट हो गए, Employment में। तो आप यहाँ पे ये नहीं कह सकते कि भाई चारों अपने Profession को ज्वाइन करके बैठे, नहीं, उन्होंने अगर दूसरों के लिए काम किया है तो वो Employment में आ गए हैं, ठीक है। इसके बाद कौन रह गया गाइस, डॉक्टर गौरी। तो गौरी ने अपना एक, अ, मेडिसिन शॉप खोली है, तो उसे हम क्या कहेंगे गाइस, उसे हम कहेंगे Business, क्योंकि वो जो भी मेडिसिन बेच रही है पैसा कमाने के लिए खरी-, ब-, अ, खरीद कर बेच रही है, राइट। तो वो किस में आ जाएगी, आपके Business में। अब चारों ने बेसिकली Profession से निकल कर अपने आप को किसी ने जब उसने उसी चीज़ में डीलिंग करी, अपना बे-, खोल लिया उस काम को, तो हमने बोला वो Profession कर रहे हैं। जब उन्होंने किसी और के लिए काम किया तो हमने बोला नहीं, वो Employment में आ गए। जब उन्होंने कोई दुकान वगैरह खोल ली जो डीलिंग करता है बेचने और ख़रीदने में, तो हमने उसे क्या बोला कि वो Business में आ गए। तो गाइस इस तरीके से आप पहचान सकते हो। आई होप आपको समझ आया होगा। अगर फिर भी मन में कोई डाउट है तो आप इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है Tabitamassey पूछ सकते हो। Thank you.